एक आदमी की इज्जत उसकी प्रॉपर्टी होती है, आदमी की और औरत की भी। ये आदमी आदमी क्या है, लॉ में हर जगह आदमी आदमी ही होता है। एक आदमी और औरत की इज्जत उसकी प्रॉपर्टी होती है और हो सकता है कि वो ज़्यादा वैल्यूबल होती है उसकी प्रॉपर्टी से। ये बोला गया है डिक्सन वर्सेस होल्डन 1869 का केस है और यही पूरा कॉन्सेप्ट है Defamation का, आपकी इज्जत की रक्षा। तो आपकी इज्जत की रक्षा के बारे में विनफील्ड बोलते हैं, publication of statement which tends to lower a person in the estimation of right thinking members of society generally और which makes them shun और अवॉइड that person. मतलब सीधी भाषा में बोला जाए तो समाज में इज्जत खराब कर देना, ठीक है, वो होता है Defamation. ये विनफील्ड ने ऐसी डेफिनेशन दी है। अब ये जो Defamation है ये सिविल रॉन्ग भी है और क्रिमिनल रॉन्ग भी है, मतलब क्राइम भी है और इसके अगेंस्ट सिविल एक्शन भी लिया जा सकता है। अब वो आपकी चॉइस है कि आप कौन सा लेना चाहते हो। ये दो तरह के होते हैं इंग्लिश लॉ में, एक होता है लिबल और एक होता है स्लैंडर। लिबल का मतलब होता है परमानेंट फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन, मतलब कहीं पर अखबार में छाप दिया आपकी इज्जत खराब करने के लिए, या फिर कहीं वीडियो वीडियो में बोल दिया, मतलब जो है वहाँ पर हमेशा रहेगा, ठीक है। स्लैंडर होता है कि कभी मैंने पार्टी में खड़े होकर बोल दिया कि ये, ये तो ये तो आवारा है, या फिर ऐसे कुछ भी मैं बोल दूं किसी को, मतलब जो परमानेंट फॉर्म में नहीं हो, बस बोल दिया हो। ये जो रिप्रेजेंटेशन वाला और ये जो स्पोकन वर्ड्स वाला जो पूरा डिफरेंशिएशन ना लेबल स्लैंडर का, ये इंग्लिश लॉ में आता है। ये बस मैं इन्फो के लिए बता रहा हूँ। इंडिया में लेबल स्लैंडर जैसा कुछ नहीं होता, Defamation Defamation होता है। Defamation के तीन एसेंशियल हैं। पहला है कि जो वर्ड्स बोले गए हैं वो गलत होने चाहिए और वो डेफेमेटरी होने चाहिए। दूसरा है जो वर्ड्स बोले गए हैं वो प्लेंटिफ के लिए बोले गए होने चाहिए। और तीसरा एसेंशियल है जो वर्ड्स हैं वो पब्लिश होने चाहिए। पब्लिश मतलब स्पोकन वर्ड में भी बोल सकते हैं, सोचने पे Defamation नहीं होगा, या फिर मैं एक लेटर में लिख के छुपा के वो लेटर रख दूँ, ठीक है, तो वो Defamation नहीं होगा, वो दुनिया के सामने आना चाहिए। पब्लिश का मतलब ये नहीं अखबार में पब्लिश या फिर कहीं बुक में पब्लिश, पब्लिश का मतलब वो दुनिया में आना चाहिए। तो इन तीनों essentials को डिटेल में देखते हैं। सबसे पहला, जो वर्ड्स बोले गए हैं वो गलत होने चाहिए और डिफेमेटरी होने चाहिए। इसमें पहला केस हम देखेंगे South India Railway Company versus Ramakrishna I L R, 1890 का केस है ये। इसमें रेलवे गार्ड आया टिकट चेक करने, ठीक है, और टिकट चेक करते हुए एक आदमी टिकट दिखाई नहीं थी उसने, उसने ऐसे रेलवे गार्ड ने बोला मुझे लगता है आपके पास टिकट नहीं है, I suspect you are travelling with a wrong और फॉल्स टिकट, ऐसा वो बोला। तो जो अपना प्लेंटिफ थे रामाकृष्णा जी, उन्होंने एकदम ऐसे स्वैग में टिकट निकाल के दिखाया कि ये रही टिकट, किसको बोल रहा है वे तो बिना टिकट वाला। और फिर बाद में उसने Defamation का केस भी ठोक दिया। तो <laughs> मतलब इतनी सी बात पे यार, ये पुराने ज़माने में केस वेस ऐसे ही कर देते थे क्या, तो कि Defamation का केस भी ठोक दिया। तो कोर्ट ने बोला कि देखो वहाँ पे जो रेलवे गार्ड ने बोला वो बोनाफाइड है, बहुत सारे लोग नहीं आते टिकट का, और उसने बोला आई सस्पेक्ट, ठीक है। तो इधर कोई भी मतलब डेफोमेशन जैसा और ऐसे कोई समाज में इज्जत खराब होने जैसा कुछ हुआ नहीं है, डेफोमेशन ये नहीं है, ठीक है। तो इसमें डेफोमेशन नहीं हुआ क्योंकि बोनाफाइड वे में बोला था उसने, कोई मतलब ऐसा नहीं था कि वो उसकी इज्जत खराब करने के लिए वहाँ पे बोल रहा था। तो this is not defamation. Words must be false and defamatory में एक बात आती है इन्यूएंडो की। इन्यूएंडो होता है समटाइम्स द स्टेटमेंट में prima facie be innocent but because of some latent और secondary meaning it may be considered to be defamatory. अब देखो ज़रूरी नहीं है आप किसी को माँ बहन की गाली बकोगे तो वही डेफेमेशन होता है, आप एकदम तमीज़ से भी डेफेमेशन कर सकते हो, घुमा फिरा के भी कर सकते हो, सरकाजम सुना है, सरकाजम भी कर सकते हो आप, ठीक है। तो इसका केस है Cassidy versus Daily Mirror newspaper limited. अब इस केस में क्या हुआ, मिस्टर कैसिडी थे और उनकी वाइफ थी मिसेस कैसिडी, ठीक है, ये दोनों पति पत्नी थे। लेकिन मिस्टर कैसिडी की फ़ोटो अखबार में पब्लिश कर दी, डेली मिरर न्यूज़पेपर्स ने पब्लिश कर दी एक मिस एक्स के साथ, ठीक है, नाम पता नहीं और अपने को क्या मतलब है ना। तो मिस एक्स के साथ उन्होंने फ़ोटो पब्लिश करी और फ़ोटो की हेडलाइन थी कि mister M Cassidy the race house owner and Miss X whose engagement has been announced. अब ये देखो पढ़ने में ऐसा लग रहा है कि जैसे मतलब मिस्टर कैसिडी का कुछ लफड़ा चल रहा है टाइप से, या फिर वो मतलब अच्छा नहीं लग रहा ना कि क्यों लिखना था यहाँ पे whose engagement has been announced, कोई पॉइंट नहीं था ना। तो मिस्टर कैसिडी ने इन पे केस करा कि बोले तुम मेरी इज्जत खराब कर रहे हो, मैं ऐसे किसी लड़की के साथ घूम रहा हूँ तो तुम ऐसी हेडलाइन छाप रहे हो। तो इन्यूएंडो का केस हुआ ये, मतलब प्राइमा फेसी कुछ गलत नहीं है इसमें, कुछ डेफामेटरी नहीं है। मिस्टर कैसिडी थे जो थे मतलब रेस हाउस ओनर, और वो मिस एक्स के साथ घूम रहे थे जिनकी एंगेजमेंट अनाउंस हो गई है। लेकिन ये छापने का क्या मतलब था, स्कैंडलस करने का ट्राई था ना, तो गलत नहीं था, फैक्चुअली करेक्ट था, लेकिन फिर भी कोर्ट ने बोला डिफेमेटरी है, क्यों, ये इन्यूएंडो वाली बात। नेक्स्ट एसेंशियल है कि जो वर्ड्स बोले गए, डिफेमेटरी वर्ड्स बोले गए या पब्लिश हुए, वो प्लेंटिफ के लिए बोले गए होने चाहिए, ठीक है। मैं किसी और गौरव यादव के बारे में बात कर रहा हूँ लेकिन मैं अपने आप पे ले लूँ और मैं डिफेमेशन केस कर दूँ, ऐसे नहीं चलेगा, क्योंकि है ना कि गौरव यादव मैं अकेला थोड़ी ना हूँ। तो बेसिकली रेफ़र मेरे को करना चाहिए, जिसका डिफेमेशन हुआ है उसको रेफ़र करना चाहिए, तभी डिफेमेशन होगा। तो इसमें केस था Halton and company versus Jones. इसमें क्या प्लेंटिफ का नाम यूज़ करके फिक्शनल एक कैरेक्टर बनाया गया और क्या बोलते हैं उसके बारे में लिख दिया, और जिसने बनाया ना डिफेंडेंट ने फिक्शनल कैरेक्टर, उसको नहीं पता था कि ऐसा नाम का एक आदमी है और मैं उसके बारे में ऐसा मतलब इम्प्लाई कर सकता हूँ, गलत हो सकता है। तो कोर्ट ने इसमें बताया कि देखो जब ऐसी सिचुएशन होती है ना, देखो नाम तो लिमिटेड है, मैं गौरव यादव अकेला नहीं हूँ, ठीक है, आप भी जो अकेले नहीं हो, नाम तो कोई अनोखा साहब का अगर नाम नहीं है तो और भी लोग होंगे उस नाम के, और फिक्शनल कैरेक्टर तो कोई भी बना सकता है। तो कोर्ट ने बोला कि देखो जब ऐसी सिचुएशन होती है ना तो डिफेंडेंट को प्रूव करना पड़ेगा कि जो उसने वर्ड्स यूज़ करे ना वो उसने इनोसेंटली यूज़ करे, ठीक है, वो उसको पता नहीं था कि वो रेफ़र कर रहा है प्लेंटिफ को, और जैसे ही उसको पता पड़ा वैसे ही उसने जो वर्ड्स पब्लिश करें उनमें वो या तो अमेंड्स करे, मतलब चेंज करे उसको, या फिर एक अपॉलोजी, मतलब अपॉलोजी पब्लिश करे कि भाई मैंने ये गलती से हो गया, ये आपका डेफेमेशन का मतलब नहीं था। तो अगर ये दोनों चीज़ें वो कर देता है तो दिख जाता है कि हाँ भाई इनोसेंटली गलती हुई है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लो कोई ऐसे करता है और उसके बाद अपॉलोजी भी नहीं देता और अमेंड्स भी नहीं करता, ठीक है, चेंज भी नहीं करता, दोनों चीज़ें ही नहीं कर रहा है, बोलता है नहीं मैं तो नहीं करूँगा, तो, तो फिर ऐसे इम्प्लाई हो रहा है ना कि जैसे वो बस बहाना मार रहा है कि आपके लिए नहीं था लेकिन एक्चुअली आपके लिए था, तो इसलिए ये कोर्ट ने ऐसा बोला। अब words must refer to the plaintiff में दो क्वेश्चंस उठते हैं, defamation of a class of persons, defamation of the deceased. Class of persons क्या हुआ? क्लास ऑफ पर्सन्स ऐसा हुआ जैसे मैं बोलूँ कि सारे वकील तो मच्छर के जैसे खून चूसते हैं और गोबर की बाल्टी के बराबर होते हैं और सारे वकील चोर होते हैं। <laughs> ठीक है, तो आप भी वकील ही हो, मैं भी वकील ही हूँ, बुरा लगता है,
अरे भाई भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
लेकिन अब इसमें आपके बुरा लगने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक इंसान के बारे में बात नहीं हुई, क्लास ऑफ पर्सन्स के बारे में बात हुई है। तो जब ये बोलते हैं ना कि सारे वकील चोर होते हैं, तो कोई भी वकील जाके केस नहीं कर सकता कि मैं वकील हूँ और मेरे बारे में बोला गया, क्योंकि ऐसे जनरल स्टेटमेंट तो आते रहते हैं ना दुनिया में, फिर तो डेफेमेशन केसेस से भर जाएगा, सारे नेता चोर होते हैं, सारे वकील चोर होते हैं, सारे डॉक्टर की हैंडराइटिंग ख़राब होती है होती है, लेकिन ऐसे डेफेमेशन नहीं हुआ ना वो, तो ये क्लास ऑफ पर्सनस के बारे में कुछ बोलना वो डेफेमेशन नहीं होता। अब नेक्स्ट बात आती है डेफेमेशन ऑफ द डिसीज की। डिसीज मतलब जो मर चुका है, अब मरे हुए आदमी का डेफेमेशन नहीं होता, लेकिन केस हो सकता है। केस कौन कर सकता है? उसके रिलेटिव्स या उसके फैमिली वाले, जिनको अफेक्ट करिए ना वो बात, जिनकी रेपुटेशन ख़राब हुई है या जिनकी फीलिंग हर्ट हुई है, वो वाले लोग केस कर सकते हैं। मरा हुआ आदमी तो खुद तो कैसे करेगा केस, तो उसकी फैमिली कर सकती है, समझ रहे हो, मतलब उसकी नेक्स्ट जनरेशन कोई भी, कि आपने हमारे एंसेस्टर्स की बुराई करी, क्योंकि उनकी, उनका भी डेफेमेशन हो रहा है ना, जब उनके एंसेस्टर्स का डेफेमेशन हो रहा है या उनकी फीलिंग्स हर्ट हो सकती हैं, ठीक है, तो वो कर सकते हैं क्रिमिनल लॉ में केस। बाकी डिफेमेशन डिसीज़ का नहीं होता है। नेक्स्ट आता है वर्ड्स मस्ट बी पब्लिश्ड। अब जैसा कि ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, पब्लिश का मतलब, पब्लिश का मतलब अखबार में पब्लिश या फिर कहीं मैगजीन में पब्लिश, वो नहीं होता। पब्लिश का मतलब क्या होता है? पब्लिकेशन का मतलब होता है कि जो डिफेमेटरी मैटर है, जो भी आपने डिफेमेटरी बोला है या लिखा है या जो भी है, वो थर्ड पर्सन को पता पड़े, समझ रहे हो। ये पर्सन वन है, इसने डेफेमेशन करा पर्सन टू का, तो ये डेफेमेशन तब होगा जब ये बात पर्सन थ्री तक पहुंचेगी एटलीस्ट। अगर मैं ये बात पर्सन टू को बोलूँगा, सिर्फ मैं पर्सन टू को बोलूँगा कि तू चोर है हरामी, ठीक है, तो, तो वो डेफेमेशन नहीं होगा, ठीक है, वो गलत होगा, ऐसे किसी को गालियाँ नहीं देनी चाहिए, लेकिन वो डेफेमेशन नहीं होगा। जब पर्सन थ्री के सामने मैं पर्सन टू को बोलूँगा या कहीं लिख दूंगा जो और लोग पढ़ेंगे, तभी वो डेफेमेशन होगा। इसका एक केस है बहुत अच्छा, वो है T J Ponnan versus M C Varghese. इसमें क्या था, एक था पर्सन वन, ठीक है, उसकी थी वाइफ और उसका था ससुर, ठीक है, ससुर मतलब वाइफ का बाप। अब पर्सन वन ने वाइफ को लेटर में लिखा अनाप शनाप अपने ससुर के बारे में। अब वाइफ ने जाके बता दिया ससुर को, ठीक है। अब लेटर लिखा अपने वाइफ को, वाइफ ने बता दिया ससुर को। लेटर एक पर्सन को लिखते हो आप, लेटर पब्लिक में नहीं लिखते हो। कोई आपके पर्सनल लेटर की डिटेल्स डिस्क्लोज कर दे तो वो सही नहीं है। तो कोर्ट ने भी यही बोला कि पहली बात तो ये सही नहीं है, और दूसरी बात सेक्शन 122 एविडेंस एक्ट जो हस्बैंड वाइफ के बीच में कम्युनिकेशन होती है उसको privilege कम्युनिकेशन मानता है, आप उसको डिस्क्लोज करने के लिए किसी को कर नहीं सकते फोर्स या कुछ भी। तो कोर्ट ने बोला कि देखो अगर ये पर्सन वन ने वाइफ को लिखा है तो तो नहीं हो सकता, ठीक है, लेकिन अगर ये पर्सन वन किसी थर्ड पर्सन को लिखता ना, ठीक है, पी थ्री को लिखता मान लो, और फिर वो जाके ससुर को बता देता तो वो Defamation होता, क्योंकि उसने बुराई करी इसकी और थर्ड पर्सन को पता पड़ गया। तो कोर्ट ने बोला कि जो भी सब उस लेटर के कंटेंट है वो Defamation है, लेकिन वाइफ के अलावा कहीं और से आते ना तो वो Defamation होते, वरना वो 122 के अंडर में प्रोटेक्टेड है। ऐसे ही मान लो आपने किसी को लेटर लिखा, लेकिन आपको पता है इन ऑल प्रोबेबिलिटी कि वो लेटर कोई और भी पढ़ेगा, ठीक है, जैसे मैं मान लो किसी को मेरे दोस्त को लेटर लिखता हूँ, मुझे पता है कि उसके पापा लेटर खोल के सारे पढ़ते हैं, ठीक है, तो फिर मैं Defamation के लायबल होऊंगा, क्योंकि देखो मेरे इंटेंशन सही नहीं थे, मुझे पता था कि वो पब्लिश होने वाला है, वो थर्ड पर्सन तक जाने वाला है, तो उस केस में होगा Defamation, समझ रहे हो। तो पब्लिश्ड का मतलब हमेशा क्लियर रखना, पब्लिकेशन मतलब थर्ड पर्सन तक बात पहुँच गई, बात खत्म, इतना ही है। तो अपन ने ये करे तीनों एसेंशियल डिस्कस Defamation के डिटेल में। अब अपन बात करते हैं Defences की, Defamation के क्या-क्या Defences हैं। पहला डिफेंस है जस्टिफिकेशन और ट्रुथ, मतलब आप जो बोल रहे हो उसको जस्टिफाई कर रहे हो या आप जो बोल रहे हो वो सच बोल रहे हो, ठीक है, आपके पास फैक्ट्स हैं उसको बैक करते हुए, ठीक है। तो अगर आप जो बोल रहे हो वो सच है तो, तो गला फाड़ के चिल्ला के बोलो, किसी का बाप आपका कुछ नहीं कर सकता। इसका केस है राधेश्याम तिवारी वर्सेस एकनाथ। इसमें क्या हुआ था कि एक न्यूज़पेपर का राइटर एडिटर था, उसने अनाप शनाप लिख दिया था जो अपना डिफेंडेंट है उसके बारे में। डिफेंडेंट एक गवर्नमेंट ऑफिसर था, लिखा कि ये घूस खाता है, ये इलीगल काम करता है, ये कॉन्ट्रैक्ट्स में घपला करता है, सब अनाप बहुत अनाप शनाप लिख दिया, ठीक है। सच बात है तो लिखेंगे, लेकिन दिक्कत ये हो गई कि सच बात थी नहीं, क्योंकि उनके पास कोई फैक्ट्स नहीं थे, कुछ नहीं था, कोई एविडेंस नहीं था ये सब प्रूव करने के लिए जो उन्होंने बोला। तो कोर्ट ने बोला देखो तुम्हारे पास कुछ है तो है नहीं प्रूव करने के लिए, तुमने बोल इतना सारा दिया, तो बेटा ये तो Defamation होगा। अगला डिफेंस है फेयर कमेंट। फेयर कमेंट में फेयर होता है without malice and must be in public interest, मतलब आप समाज के भले के लिए कुछ कर रहे हो तो वो फेयर है। और कमेंट होता है एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन, मतलब वो फैक्ट नहीं होता लेकिन वो फैक्ट पे बेस्ड आपका ओपिनियन होता है। तो फैक्ट्स पे बेस्ड आपका ओपिनियन जो आप पब्लिक इंटरेस्ट में बोल रहे हो, ठीक है, वो अलाउड है, वो कुछ भी हो सकता है, वो क्रिटिसिज्म भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। इसी में एक केस है Maguire versus Western Morning News Company. इसमें क्या एक म्यूजिकल था, म्यूजिकल मतलब क्या होता है, स्टेज पे डांस वांस करते हैं, गाना वाना गाते हैं, और जैसे इंडिया की बॉलीवुड की हर पिक्चर म्यूजिकल पिक्चर है, ठीक है, ऐसा मान लो जिस पिक्चर में गाने होते हैं वो म्यूजिकल पिक्चर होती है, तो बॉलीवुड में सारी म्यूजिकल होती हैं। तो म्यूजिकल के बारे में अनाप शनाप लिख दिया था कि ये तो एक अब्सर्डिटी है, बहुत ही घटिया है, मैंने तो आज तक इतना बेकार कुछ देखा ही नहीं। तो कोर्ट ने बोला कि देखो ये डेफेमेशन नहीं है, ये फेयर क्रिटिसिज्म है। उसको नहीं लगा अच्छा, उसने अपना ओपिनियन दिया कि भाई मुझे नहीं लगा अच्छा, मेरे को अब्सर्ड लगा, ठीक है, तो ये अलाउड हुआ। नेक्स्ट है privilege. Privilege होती है दो तरह की, एब्सोल्यूट और qualified. एब्सोल्यूट का मतलब देखो, एब्सोल्यूट से पता पड़ रहा है absolute privilege है, कुछ भी बोल दो, गलत हो, सच हो, मैलिस में हो, आपने जानबूझ के बोला हो, आपको पता हो कि एकदम झूठ है तब भी बोला हो, किसी को दुख पहुंचाने के लिए बोला हो, तो भी आप लायबल नहीं होगे। इसका एग्जाम्पल क्या है, पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में आप कुछ भी बोल सकते हो, आप लायबल नहीं होगे, ठीक है, absolute privilege होती है वहाँ पे। Qualified privilege fair comment के जैसा ही होता है, मतलब थोड़ी कम privilege होती है। इसका कंडीशन ये है कि जब आपके पास लीगल, मॉरल या सोशल ड्यूटी होती है कुछ बोलने की, ठीक है, अब जैसे कोई रिव्यूअर है, उसको पिक्चर ख़राब लगी, वही फेयर कमेंट वाली बात हो गई, उसको पिक्चर ख़राब लगी तो वो क्रिटिसिज्म उसका कर सकता है, ठीक है, वो उसके बारे में गलत बोल सकता है, क्योंकि वो समझता है कि ये मेरी लीगल, मॉरल या सोशल ड्यूटी है कि मैं जो स्टेटमेंट दे रहा हूँ वो मुझे देना है। और दूसरी बात, मैलिस नहीं होना चाहिए, इल इंटेंशन नहीं होना चाहिए। तो public interest plus no malice is equal to qualified privilege की कंडीशंस। तो ये दो तरह की privilege होती हैं। तो ये हो गया गाइस हमारा Defamation खत्म, काफ़ी चिल में और काफ़ी सिंप्लीफाइड वे में। मेरे को उम्मीद है कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा और ये वीडियो देखते रहो, मुझे कुछ बताना है। तो गाइस अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कीजिए। INSTAGRAM पे अपन पढ़ाई की बातें नहीं करते, मीम वीम शेयर करते हैं, टाइम पास करते हैं, और INSTAGRAM पे मैं लाइव भी आता हूँ, ठीक है, आऊँगा मतलब हज़ार हो जाएंगे जब फॉलोअर, अभी तो पता नहीं कितने हैं, डेढ़ सौ दो सौ हैं। तो आप उस पर आके मेरे को फॉलो करो INSTAGRAM पे। और मेरी ऐप भी आ चुकी है गूगल प्ले स्टोर पे और आईफोन के ऐप स्टोर दोनों पे है। उसका कैसे डाउनलोड करनी है, कैसे इंस्टॉल करनी है, वो सब लिंक में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में है लिंक सारे के सारे, और INSTAGRAM का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बाकी वीडियोस टॉर्ट के प्लेलिस्ट में, और यहाँ पे आप मेरे को करो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सी या।